यहाँ पर हम फटाफट से इसकी क्विक अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। सबसे पहले आपको फर्स्ट लुक दिखा दूँ, जो बाहर की साइड से पहला लुक नजर आता है। यहाँ पे वन प्लस की ब्रांडिंग दी गई है, OnePlus nine five G phone लिखा हुआ है और यहाँ पे नीचे देखो लिखा हुआ है कुछ। और इसी तरीके से यहाँ पे अगर हम पीछे की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो प्रोडक्ट के सारे डिस्क्रिप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपको यहाँ पे इस प्रोडक्ट के बारे में सारी जानकारी दी गई है कि भैया ये कहाँ से क्या है, कौन सा कलर है, मैक्सिमम कितने रुपए में इसको बेच सकते हैं। इसके प्राइस फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ दिखा रखा है ऑल टैक्स के साथ में। लेकिन अगर अमेजन फ्लिप अमेजन से अगर आप ये खरीदते हो, सारे डिस्काउंट सब कुछ काट पीट के अराउंड फोर्टी फाइव के आसपास आपको मिल जाता है। इसमें क्या क्या यूनिट मिल जाती है आपको, मोबाइल मिल जाता है, टाइप सी मिल जाता है, बैक कवर मिल जाता है, safety card, SIM ejector tool, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको बेसिकली सारी चीज़ें दिखाई गई है। वन प्लस का ये फ़ोन है, इसका जो दिखा रखा है, इसका नाम नाम आपको दिखा रखा है। बारह जी बी रैम है और दो सौ छप्पन जी बी यहाँ पे रोम दी गई है। जो एक्सटर्नल स्टोरेज, जो इंटरनल स्टोरेज जिसको अपन बोलते हैं, वो सब चीज़ यहाँ पे आपको दिया गया है। अगर बात करूँ यहाँ पे इसके वेट की, तो यहाँ पे वेट वगैरह भी सारा दिया गया है। एक सौ तिरासी ग्राम का ये टोटल ये फ़ोन दिया गया है और इसमें स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर जो दिया गया है, जो बहुत ही अच्छा बताया जाता है। और यहाँ पर इसके अंदर अपन इसको खोलते हैं, देखते हैं क्या क्या यूनिट अपने को देखने को मिलती है। जैसे ही हमने बॉक्स को खोला तो सबसे पहले हमको मोबाइल यूनिट देखने को मिलता है। इसको मैंने पहले से ऑन कर लिया था, तो रैपर से मैं फटाफट से इसे हटा लेता हूँ और उसके बाद बात करता हूँ इसकी क्विक ओवरव्यू के बारे में, लुक के बारे में। आपको कुछ और शॉर्ट्स में लगा दूंगा तो आपको बड़े आसानी से ये फ़ोन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने इसको ऑलरेडी ऑन कर रखा था। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो फ्रंट में आपको केवल एक फ्रंट कैमरा दिया गया है, उसके अलावा जो फिंगरप्रिंट है वो आपको देखने को मिल जाता है। और बैक में यदि जाते हैं तो यहाँ पे यहाँ पे कुछ तीन कैमरे दिए गए हैं, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा, इसमें कैमरा क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और आपको यहाँ पे इसमें फ्लैश भी मिल जाता है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अभी इस फ़ोन का थोड़ा यूज़ भी देखेंगे कि किस तरीके से क्या क्या करता है, वो आगे इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। इस फ़ोन को तो अभी रखता हूँ साइड में और देखते हैं बॉक्स में हमको क्या क्या यूनिट देखने को मिल जाती है। सबसे पहले तो हम बात करें तो एक ये बैक कवर मिल जाता है जो कि ट्रांसपेरेंट होता है, तो ये मेरे हिसाब से कुछ अच्छी क्वालिटी नहीं होता, ये येलो कलर का हो जाता है है ना, और मोबाइल पे कहीं ना कहीं स्क्रैचेज या दाग वगैरह लगने लग जाते हैं, तो मैं इसको परमानेंटली यूज़ नहीं करूँगा। अभी टेम्परेली दो चार दिन जब तक मैं कोई नया कवर नहीं मंगा लेता इसे यूज़ करूँगा। तो एक तो आपको ये बैक कवर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो बहुत सारे आपको pamphlets, voucher, how to use manual, warranty card, ये यहाँ पे एक सिम इजेक्टर टूल है जिससे हम इसे सिम निकालने करने के लिए आसानी से यूज़ में ले सकते हैं। इसको हम साइड में रखते हैं। इसके बाद में ये जो यूज़र मैनुअल होती है वो हम इंडियंस के लिए तो बनी नहीं है, हम तो पहले से ही सब इस लोग समझदार हैं, तो ये इसका कुछ मेरे को खास यूज़ पता नहीं है, ये भी सब वही सारा कचरा है। उसके अलावा एक चीज़ यहाँ पे मेरे को बड़ी यूनिक दिखी है, लेकिन उसका कैसे यूज़ होगा क्या होगा वो मुझे अभी पता नहीं है, तो मैं इसके बारे में थोड़ा सा गूगल वूगल करूँगा। एक यहाँ पे इन्होंने दिया गया है रेड क्लब, है ना, रेड केबल क्लब। तो अब ये क्या है, स्कैन करो और ये बेनिफिट्स पाओ, ये क्या है इसके बारे में थोड़ा सा हम जानेंगे और क्या इसका कैसे यूज़ होगा, कैसे वेलकम गिफ्ट मिलेगा। यहाँ पे लिखा हुआ तो ये scan to claim your welcome benefits, ठीक है, सब चीज़ें लिखी हुई है। तो चलो देखेंगे आगे कैसे क्या यूज़ होगा उसके बारे में। चलो इसको पहले अपन रखते हैं साइड में।
गाइस यहाँ पे आपको चार्जर मिल जाता है, चार्जर देख रहे हो साबुन की बट्टी की तरह, बहुत ही मतलब क्या बोलूँ, बहुत भारी चार्जर है। बट यहाँ पर अगर हम बात करें तो इस चार्जर में एक तो ओरिजिनल चार्जर है और 65 वोल्ट का हाई स्पीड जो चार्जर होता है ना, है ना, वो चार्जर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यहाँ जहाँ पे मैंने आपको मोबाइल वाला यूनिट दिखाया था वो वाला पार्ट मैंने दूसरे किसी फ़ोन से शूट किया था, कुछ पार्ट मैंने इसी फ़ोन से शूट किया है, तो आपको कहीं ना कहीं कैमरा क्वालिटी भी आपको देखने को मिल रही होगी। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं टाइप सी केबल आपको देखने को मिल जाती है, और तो कुछ खास मुझे इस बॉक्स में देखने को मिला नहीं है। एक अगर ईयरफोन वगैरह और दे देते, चाहे पाँच सौ रुपये और ले लेते तो अच्छा काम यहाँ पे और हो जाता। तो मेरे हिसाब से एक क्विक अनबॉक्सिंग अपन ने यहाँ पे कर दी है। यहाँ पे हम बात करते हैं कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में। तो इसमें प्रोसेसर जो दिया गया है स्नैपड्रैगन का ट्रिपल एट दिया गया है। स्टोरेज की बात करूँ तो बारह जी बी का यहाँ पे रैम मिल जाता है और दो सौ छप्पन जी बी का यहाँ पे आपको स्टोरेज मिल जाता है। इसके अलावा कैमरा की बात करूँ तो 48 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, मतलब जो बैक कैमरा वो मिल जाता है, 50 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल ट्रिपल कैमरा, ऐसे कुछ करके सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखाई गई है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो बेसिकली आप लोगों को यहाँ पे जो डिवाइस का नाम है OnePlus nine five G phone के लिए बोला जाता है। इसके अंदर अगर अपन बात करते हैं एंड्रॉयड फीचर की तो एंड्रॉयड 11 इसके अंदर मिल जाता है, है ना। ये यहाँ पे ऑक्सीजन का इसमें आईओएस दिया गया है और ये मॉडल नंबर वगैरह ये दिए गए हैं, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो ये सारे फीचर्स के अंदर अवेलेबल है। अभी अपन ये बात करेंगे बेसिक सा इसके कुछ इंटरफेस के बारे में या कुछ क्या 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 चीज़ें इसके अंदर कैसे कैसे वर्क करती है। तो यहाँ पे ये स्टॉक एंड्रॉयड का वर्जन यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छी है, तो कुछ चीज़ें जो ख़राब लगी है वो भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो पूरा लास्ट तक आप देखिएगा। सबसे बड़ा और सबसे बेकार फीचर मुझे लगता है कि इस फ़ोन में आप कोई भी कॉल रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के थ्रू कर सकते हो, लेकिन डायरेक्टली आप कॉल रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अपन सोचें कि ईयरफोन के लिए अपने को जैक मिल जाएगी, कोई ईयरफोन जैक नहीं है। यहाँ पर आपको सिंपली आपका जो चार्जिंग वाला यूएसबी जो सॉरी टाइप सी जो है उसी के अंदर आपको जो अपना ईयरफोन है वो लगाना पड़ेगा। उस तरीके से आपको सारी चीज़ें करनी पड़ेगी। यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसकी आपको फीचर्स की बात करूँ तो इस बहुत अच्छी तरीके से काम करते हैं। और इसके अलावा अगर मैं बात करूँ यहाँ पे गूगल के फीचर्स की, तो गूगल के फीचर्स बड़े आसानी से काम कर रहे हैं। Hey Google, what is the time right now, तो यहाँ पे देखो टाइम आ गया, ठीक है। इस तरीके से मतलब जो गूगल का जो इसमें इनबिल्ट जो दिया गया है गूगल असिस्टेंट, वो काफ़ी सही तरीके से काम कर रहा है। और परफॉर्मेंस की बात करूँ, परफॉर्मेंस काफ़ी सही है। और अगर अपन बात करें यहाँ पे साइड में कुछ बटन्स दिए गए हैं, जो ये बटन है ना ये मेरे को बड़ा सही लगा। यहाँ पे मैं इसको ऊपर की तरफ करूँगा तो ये मेरा साइलेंट मोड है। यहाँ पे अभी मैंने क्लिक किया तो ये मेरा वाइब्रेट वाले सेक्शन पे आ गया। अभी मैं वाइब्रेट से वापस किया तो ये रिंग वाले सेक्शन पे आ गया। फिर से मैंने ऊपर किया तो ये साइलेंट वाले मोड पे आ गया। तो थोड़ा सा मैं इसको किसी दूसरे फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ये सारी चीज़ें आपको ऐसी देखने को मिल रही होगी। और ये सारे बेसिक से फीचर्स हैं। कुछ मैं इमेजेस वगैरह या फोटोज़ वगैरह वो सारी चीज़ें इस वीडियो में आगे लगा दूंगा तो आपको देखने को मिलेगी। परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी सही लगी है।
क्योंकि जो परफॉर्मेंस रन टाइम जो होता है वो काफ़ी कम है। किसी भी ऐप को आप चला लो, चाहे वो यूट्यूब चला लो, चाहे आप किसी और एप्लीकेशन को चला लो, चाहे कुछ भी चला लो, तो सभी चीज़ें आपके सामने यहाँ पे बड़े आसानी से देखने को मिल जाती है। तो बहुत आसानी से आपको इसको सर्व कर सकते हो और इसमें बहुत अच्छा आपको ये सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो परफॉर्मेंस टाइम आप किसी भी एप्लीकेशन को चला लो, चाहे वो क्रोम चला लो, चाहे किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को चला लो, बड़े आसानी से सारी एप्लीकेशन जो हैं वो अच्छी तरीके से यहाँ पे वर्क करना स्टार्ट कर देती है। अगर आपको मैं इस फ़ोन का बैक साइड दिखाता हूँ तो काफ़ी प्रीमियम दिया गया है और यहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरे मिल जाते हैं फ्लैश के साथ में और काफ़ी प्रीमियम लुक दिया गया है। कुछ कुछ जैसे आईफोन का लोगो है उसी तरीके से डिज़ाइन करने की कोशिश की गई है। अगर अपन साइड में बात करें तो साइड में आपको बेसिकली जो मिल जाते हैं कुछ तीन बटन मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको पहला बटन मिल जाता है जिससे आप इसको वॉल्यूम, यहाँ पे जो बटन जो दिया गया है इससे आप अपना जो भी जनरल मोड है ना, वाइब्रेट मोड या साइलेंट मोड सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा ये पावर बटन दिया गया है। और अगर अपन इस साइड में बात करें तो इस साइड में केवल वॉल्यूम अप डाउन के लिए आपको एक बटन दिया गया है जिसमें आप वॉल्यूम को अप डाउन कर सकते हैं। नीचे की तरफ अगर अपन बात करें तो ये यहाँ पे स्पीकर्स मिल जाते हैं, यहाँ पे ये जो USB sorry type C port मिल जाता है, इसके बाद ये सिम इजेक्टर मिल जाता है, सिम टूल मिल जाते हैं। सारी चीज़ें आपको आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। कुछ बेसिक से सेंसर्स जो दिए गए हैं जो आपको यहाँ पे जरूरत पड़ेगी। ऊपर अगर अपन बात करें तो ऊपर की तरफ में भी आपको कुछ सेंसर्स मिल जाते हैं जो कि आप जब फ़ोन को यूज़ करोगे लाइट वगैरह ऑटोमेटिक बंद हो जाती है, वो सारे फंक्शन बेसिकली है। यहाँ पे अगर थिकनेस की बात करूँ तो काफ़ी बढ़िया और बहुत ही पतला सा फ़ोन है। और फ़ोन की अगर अपन वेट की बात करें तो केवल और केवल 180 ग्राम्स का फ़ोन है। काफ़ी बढ़िया एंड काफ़ी प्रीमियम लग रहा है मुझे तो। बाकी अगर आप में से किसी के पास है तो इसके कोई अगर ड्रॉबैक्स आपको पता है तो मुझे ज़रूर से बताना, और अगर आपको लगता है कि कोई फीचर्स बहुत ही अच्छा है तो वो भी मुझे ज़रूर से बताना, मैं भी उसे ट्राई करूँगा।